प्यारे बच्चों, आज की सरगर्मी करने के लिए हमें पेपर, मुख्तलिफ़ किस्म के सूखे पत्ते, मूंगफली के छिलके, बीज, गोंद, सूखी पत्तियाँ और घास वगैरह की ज़रूरत होंगी। बच्चों, इसके लिए हमें सबसे पहले एक पेपर लेना है और उस पेपर पर नीचे की तरफ से मूंगफली के छिलकों को नीचे की जानिब से गोंद लगाना है और उसे पेपर पर निस्फ दायरे की शक्ल में यानी आधे दायरे की शक्ल में चिपका देना है। बिल्कुल इस तरह से आपका निस्फ दायरा बनकर तैयार हो जाएगा। अब उसके ऊपर दो बड़े सूखे पत्तों को गोंद लगाना है और उसे इस तरह से नीम दायरे में चिपका देना है। वो कुछ इस तरह दिखाई देगा। अब आपने उसकी दोनों तरफ सूखी तीलियाँ, घास और फूल चस्पा कर देना है, बिल्कुल इस तरह से जैसा कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब आपने क्या करना है, जहाँ भी खाली जगह दिखाई दे रही है वहाँ पर मूंगफली के बीजों को गोंद लगाकर चिपका देना है। इस तरह से हमारा ये आराइशी गुलदस्ता बनकर तैयार होता है, जो कि हमने सूखे पत्ते, फल, फूल और मूंगफली के छिलकों से आराइशी काम करके तैयार किया है। है ना हमारा मज़ेदार ये गुलदस्ता बनकर तैयार? पसंद आया आप लोगों को?